नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सब। मैं Raja Chaudhary KD study by Ankit Raja पर आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। जैसा कि आप सभी को पता है कि हमारी क्लासेस आपको डेली शाम को आठ बजे मिलती है और कल भी आपको क्लासेस मिली थी टाइम एंड Work की पार्ट थर्ड की, और आज उसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए ये टाइम एंड Work की चौथी क्लास आपके लिए आज हाजिर है। आप सबको जानकर ये बड़ा हर्ष होगा कि जो KD study by Ankit Raja आपका यूट्यूब अपना चैनल है, वो आपको हमेशा ये देने में लगा रहता है कि हम अपने स्टूडेंट को कितना अच्छा पढ़ा सकते हैं, कितनी अच्छी फैसिलिटीज़ दे सकते हैं, टीचर्स कितने अच्छे क्वेश्चन करा सकते हैं। तो आप हमसे जुड़े रहिए, कहीं ना कहीं आपको हमारे इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से आपकी पढ़ाई में, आपके एग्ज़ाम्स में बहुत बहुत बेनिफिट होंगे। तो आपको नाम तो मेरा पता ही है, है ना। तो उसी क्रम में आज हम टाइम एंड Work की चौथी क्लास शुरू करते हैं। टाइम एंड Work की चौथी क्लास है ये। जो हमारा यूट्यूब चैनल है KD study by Ankit Raja, वो आपको हमारे यूट्यूब के माध्यम से मिल रहा है और उस पर आपको डेली प्रॉपर शाम को आठ बजे एक क्लासेस मिल भी रही होगी। और हम जल्दी ही आपको सी एच एस एल का कुछ डाटा जल्दी ही देने वाले हैं और प्रैक्टिस पेपर भी उसमें हम कराएंगे आपको, क्योंकि एग्ज़ाम आपका जल्दी आ रहा है, ज़्यादा टाइम है नहीं उसमें, तो उसके लिए भी हमने कुछ आपके लिए सोच रखा है। तो आज की जो क्लासेस है बेटा, वो है आपकी किसकी, टाइम एंड Work पार्ट फोर। तो टाइम एंड Work का जो पार्ट फोर है उस क्रम को आगे बढ़ाते हुए ये टाइम एंड Work की चौथी क्लास है, ठीक है, मस्जिद भी है इसमें। तो आपके लिए पहला सवाल बोर्ड पे हमने लगाया है। पहला सवाल है बेटा, ए और बी की दैनिक मजदूरी क्रमशः थ्री पॉइंट फाइव रुपये और टू पॉइंट फाइव रुपये है। जब ए काम समाप्त कर लेता है तो उसे कुल तिरसठ रुपये की मजदूरी मिलती है। कितने रुपए की? तिरसठ रुपये की। और जब बी काम समाप्त कर लेता है तो उसे कुल पिछहत्तर रुपये की मजदूरी मिलती है। यदि वे दोनों एक साथ मिलकर काम करें तो काम की लागत क्या होगी? अब देखो, काम की हमें लागत बतानी है तो हमें फंसना है नहीं इसमें, हमें डायरेक्ट करना था। ए को मिलते हैं कितने रुपए? तिरसठ रुपये। दिन की मजदूरी कितनी है? थ्री पॉइंट फाइव। बी को मिलते हैं कितने रुपए? सेवेंटी फाइव रुपये। और दिन की मजदूरी कितनी है? टू पॉइंट फाइव। ठीक है, अब आप क्या कीजिए, आप जीरो हटाइए ऊपर बढ़ा लीजिए, पॉइंट हटाइए ऊपर जीरो बढ़ा लीजिए, तो पच्चीस तीन पचहत्तर, ये तीस हो जाएगा। और ये जो होगा ये आपका कितना हो जाएगा, अट्ठारह, आठ पंजे चालीस, अठारह ही होगा मेरे ख्याल से, अट्ठारह आ जाएगा। अब ए को कितने मिलते हैं अट्ठारह और बी को कितने मिलते हैं तीस। आप क्या करिए, आप दोनों का एलसीएम ले लीजिए, दोनों का एलसीएम लेंगे नब्बे आ जाएगा, अठारह पंजे नब्बे होते हैं और तीस तिया नब्बे होते हैं। अब सवाल ये कहता है कि यदि वे दोनों एक साथ मिलकर काम करें तो काम की क्या लागत आएगी, हमें क्या बतानी है, लागत बतानी है। तो मेरे बेटे क्या है कि नब्बे बटे आठ, तो हम इसको लिखेंगे ही लिखेंगे क्योंकि पाँच और तीन कितना है, आठ है, दोनों साथ काम कर रहे हैं, नब्बे काम है आठ किया, लेकिन दोनों को साथ मिलाना है तो दैनिक मजदूरी बतानी है, तो थ्री पॉइंट फाइव और टू पॉइंट फाइव कितना हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा। तो ये मेरे ख्याल से टू फोर्जा होते हैं, और टू थ्री ज़ा होते हैं, ठीक है। आप इसको काटेंगे ऊपर तो यहाँ आ जाएगा पैंतालीस बटे दो, दो से काटेंगे तो ये आ जाएगा दो एकम दो और दो, वन बचेगा, दो पंजे दस, डेढ़ आ जाएगा। पैंतालीस का आधा होता है आपका सैंतीस, सैंतालीस, पच्चीस, चौबीस, साढ़े बाईस, पैंतालीस ये है, तो मेरे ख्याल से sixty seven point five zero आपका आना चाहिए value. Option number A sixty seven point five zero हमारे इस सवाल का बिल्कुल सही उत्तर होगा। मुझे उम्मीद है आपकी समझ में भी ये सवाल आया होगा। बड़ा अच्छा सवाल है। SSC CGL mains के एग्जाम में एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था 2017 में। तो उसके बाद अब इसका लेवल केवल प्री का ही रह गया है ना। मेंस में ये सवाल इतना बड़ा, इतना छोटा सवाल नहीं आता है, लेवल मेंस का भी हाई हो गया है। तो हमें अब जो पहले, अब से दो तीन साल पहले मेंस आता था, उसको हमें प्री के हिसाब से पढ़ना है ना। चलिए तो अगले सवाल पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर दो, आज की क्लास का क्वेश्चन नंबर दो लिखा है कि 45 महिलाओं के 48 दिन की मजदूरी 15,525 है, तो सत्तावन सौ पचास रुपये प्राप्त करने के लिए कितने पुरुषों को काम पर लगाया जाए कि यह रकम 16 दिनों में प्राप्त हो यदि एक पुरुष की मजदूरी एक महिला की मजदूरी का दो गुना है। चलिए तो 45 हैं, यहाँ देख लीजिए, 48 दिन काम करते हैं, कितना कमाते हैं? 15,525 बराबर 16 दिनों में करना है, दुगनी है तो टू एक्स मान लो, और कितना पैसा कमाना है? सत्तावन सौ पचास, सोलह ती अड़तालीस होते हैं, ठीक है, तीन बार कट गया। अब आप इसको काटिए कितने से, आप इसको काटिए पंद्रह से काट दीजिए, पंद्रह ती पैंतालीस होते हैं और पंद्रह एकम पंद्रह ज़ीरो हो जाएगा आपका। फिर पच्चीस से काट दें इसको, चलो पच्चीस से काट लेते हैं, पैंतालीस ऐसे ही लिखा रहने दो या पैंतालीस ऐसे ही लिखा रहने दो, इसको आप पच्चीस से काटिए, पच्चीस सिक्के डेढ़ सौ, और आप इसको काटेंगे डेढ़ सौ हो गया, तो ये बचा आपका पच्चीस दूनी पचास, पच्चीस एकम पच्चीस, छः सौ इक्कीस बार कट जाएगा, पच्चीस दूनी पचास होते हैं, पच्चीस तीन पिछहत्तर, दो सौ तीस बार कट जाएगा। अब आप आगे आइए, आप इसको काटिए, तीन से काट लीजिए, ये ऊपर तीन था हमारा, ये पैंतालीस यहाँ लिखा रहने दीजिए, तीन से काटिए, तीन दूनी छः, तीन सत्ते इक्कीस, सत्ताईस बार कटेगा, और सत्ताईस बार कट जाएगा तो नौ तिया सत्ताईस और नौ पंजे होते हैं पैंतालीस, पाँच बार कटेगा। और आप अब आगे जाके इसको काटेंगे, आ, तीन सत्ते इक्कीस, पाँच से काट लीजिए, पाँच ऊपर ले जाइए, तो मुझे लगता है कि x की जो वैल्यू आएगी टू एक्स बराबर इधर आ जाएगा, दो सौ तीस आ जाएगा, दो सौ, दो सौ तीस गुणा तीन बटे पाँच हो जाएगा, पाँच या पंद्रह, पाँच दूनी सोलह, और x की वैल्यू आ जाएगी मेरे ख्याल से पच्चीस, पाँच पंजे पच्चीस, एक्स की वैल्यू आ जाएगी पच्चीस मैन। पच्चीस है ऑप्शन में? जी हाँ, ऑप्शन नंबर डी बेटा बिल्कुल पच्चीस लिखा हुआ है। ऑप्शन नंबर डी पच्चीस आपका इस सवाल का बिल्कुल सही और सटीक जवाब होगा ट्वेंटी फाइव में। ठीक है, समझ में आ रहा होगा, मुझे उम्मीद है, मुझे पता है आप लोग अच्छे से पढ़ रहे हैं, अच्छे से प्रयास भी कर रहे हैं पढ़ने का। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये अगला क्वेश्चन लिखा है question number third. Question number third कह रहा है बेटा कि एक कारखाने में पुरुष, महिलाएं तथा बच्चे काम पर लगाए जाते हैं। ठीक है, पुरुष हैं, महिलाएं हैं और बच्चे हैं, मेल हैं, फीमेल हैं और आपके बॉयज़ हैं या फिर चिल्ड्रंस लिख दीजिए आप। उनका जो काम का अनुपात है वो है मेरे भाई पाँच, चार और दो। उन्हें काम के अनुसार मजदूरी मिलती है। यदि उस कारखाने में पंद्रह पुरुष, पंद्रह पुरुष हों, बारह महिलाएं हों और आठ बच्चे हों, तो ये मेरे ख्याल से पंद्रह पंजे पिछहत्तर, बारह चौक अड़तालीस और आठ दूनी सोलह हो जाएगा। अब सवाल ये कहता है कि अगर इनकी जगह आप काम करें दो सौ अठहत्तर रुपये इनको टोटल मिलते हैं। हमारे हिसाब से कितने मिलेंगे? आठ और पाँच तेरह, तेरह और छः उन्नीस का नौ लगा दीजिए आप, हासिल एक लगा दीजिए, सात चार ग्यारह, बारह और एक सात, चार ग्यारह और एक बारह और एक तेरह, कितने मिलेंगे? एक सौ उनतालीस। कितने इनके हिसाब से कितने मिलेंगे? Two hundred seventy eight. अब सवाल ये कहता है कि आप बताइए हमें कि बीस पुरुष, पंद्रह महिलाएं तथा दस बच्चे, तो मैं पेन चेंज कर रहा हूं, ध्यान रखना है। बीस पुरुष, पंद्रह महिलाएं और दस बच्चे, तो ये करेंगे बीस पंजे सौ, यहाँ लिख दो, पंद्रह चौके साठ और दस दूनी बीस, यानी कि एक सौ अस्सी की वैल्यू हमें बतानी थी, तो एक सौ अस्सी की वैल्यू आ जाएगी भाई साहब मेरे आपके हिसाब से तीन सौ, तीन सौ, तीन सौ, नौ दूनी अठारह, दो बार कट गया, अठारह दूनी छत्तीस, तीन सौ साठ। तीन सौ साठ है ऑप्शन में? जी हाँ, ऑप्शन नंबर बी तीन सौ साठ बिल्कुल सही और सटीक जवाब आपका लिखा हुआ है। ठीक है, अगले सवाल की तरफ चलेंगे। अगले सवाल जो है वो अगला क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर चार आज की क्लास का लिखा हुआ है आपके सामने। ये क्वेश्चन नंबर चार आपके सामने लिखा हुआ है, मैं लिख देता हूँ, दूसरा खुल गया, चौथा। ए के दो दिन का जो काम है वो बी के, बी के तीन दिनों के बराबर है। बी के यहाँ लिख लेना तीन दिन इक्वल टू बी के तीन दिन, यहाँ थ्री कर लेना, ठीक है, थ्री डेज, और आठ दिन में वो काम करते हैं। तो आप हमें बताइए इस सवाल का उत्तर कितना आसान है आपके लिए बताना, मैं बस ये बात जानना चाहता हूँ। तो क्या करेंगे, टू ए बराबर है थ्री बी के। तो इनकी अगर एफिशिएंसी की बात करूं तो ये हो जाएगी तीन और दो। सवाल कहता है कि ए आठ दिन में काम करता है, तो मेरे भाई ए जो है वो आठ के तीन के हिसाब से चौबीस काम करता होगा, बी चौबीस काम को दो दो करके कितने दिन में कर देगा? बारह दिन में मेरे भाई कर देगा। ऑप्शन नंबर सी आप लगा दीजिए, बारह दिन। एफिशिएंसी जो काम होता है, एफिशिएंसी उसकी क्या होती है? इन्वर्स होती है। ये बात आपको बड़े अच्छे से मालूम है, मुझे उम्मीद है ये बात आपको बिल्कुल अच्छे से पता होगी और ये सवाल आपने बिल्कुल उसी हिसाब से मुझे बताया भी है। अगले सवाल की तरफ हम चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ हम पढ़ेंगे। आपको बेटा क्या करना है, आपको ना अपनी मेहनत पे काम करना है, है ना। आपको अपने दिमाग पे इतना काम करना है कि आपको चीज़ें देखनी है एग्ज़ाम के अकॉर्डिंग। एग्ज़ाम में कितना लेवल क्वेश्चन का आ रहा है, किस टाइप के क्वेश्चंस हमसे पूछे जा रहे हैं, या फिर कौन-कौन सी बातें नई एग्ज़ाम में आई। तो अगर इन सब का ध्यान आप रखते हैं अपनी तैयारी के साथ-साथ, तो आप अगले एग्ज़ाम को टारगेट बड़े अच्छे से कर सकते हैं, आप उसमें कभी फंसेंगे नहीं। क्योंकि अगर हम फंसेंगे तो फिर आपको पता है कि फंस गए तो फिर फंस ही गए, है ना। फिर हमें निकलना क्या हो जाता है, बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो हमें फंसना नहीं है, हमें काम करना है, हमें स्टडी पे इतना अच्छा काम करना है कि हमें पता रहे कि कौन सी बात कहाँ रजिस्टर करनी है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव ये लिखा है ए बी तथा सी किसी काम को छः दिन में कर सकते हैं। ए की कार्य क्षमता बी की दोगुनी है। चलिए ये ए है भाई साहब, ये बी है और ये सी है। ए की जो कार्य क्षमता है वो बी की दोगुनी है, अगर ये तीन होगा तो ये छः होगा। सवाल कहता है और सी की तीन गुनी है, ए जो है वो सी का तीन गुना कब होगा, जब ये दो होगा, ये दो तीन छः, ये हो जाएगा तीन दो नीचे, ठीक है। तो सी अकेला काम को कितने दिन में समाप्त कर सकता है, तो छः और तीन नौ और दो ग्यारह, ग्यारह आदमी जो हैं वो कितने, कितना, कितना दिन लिखा है, छः दिन, तीनों मिलकर छः दिन में कर देते हैं, तो ग्यारह गुणा छः और बटे में कितना आ जाएगा, सी की वैल्यू, सी की वैल्यू कितनी है दो, दो तीन छः, ग्यारह एती कितने दिन हो जाएंगे, थर्टी थ्री डेज। कितने थ्री हो जाएंगे बेटा, तैंतीस दिन। यही आपका बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही और सटीक जवाब है इस सवाल का। कैसा जवाब है, बिल्कुल सही और सटीक जवाब। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स बोर्ड पे लिखा है, क्वेश्चन नंबर छठा, ए एक दिन में किसी कार्य का आधा भाग कर सकता है, जबकि बी एक दिन में उसे पूरे कार्य को कर सकता है। सी के एक दिन के कार्य को बी एक दिन में आधा कर सकता है। यदि उनकी दक्षता का अनुपात हमें बताना है, कोई बात नहीं है, तीन लोग हैं भाई साहब, ए है, बी है और सी है। क्वेश्चन ये कह रहा है कि ए एक दिन में किसी कार्य का आधा भाग कर सकता है, ए कर सकता है आधा भाग किसी कार्य का, तो अगर ये दो करेगा तो मेरे भाई ये एक काम करेगा, ठीक है।
सी एक दिन के कार्य को बी एक दिन में आधा कर सकता है, कार्य में उनकी दक्षता का अनुपात बताइए। तो भैया बी आधा करेगा सी के काम को, तो सी कितना करता होगा, चार करता होगा। तो ए बी का रेशियो हो गया एक, दो और चार। ऑप्शन नंबर ए इस सवाल का बिल्कुल सही जवाब था। मुझे उम्मीद है सारी बातें जो हम समझाने का प्रयास आपको कर रहे हैं वो सारी बातें आपकी समझ में एक एक करके आ रही होंगी, है ना। वो सारी बातें बेटा कैसे आ रही होंगी, एक एक करके सारी बातें आपकी समझ में आ रही होंगी। चलिए अगले सवाल पे चलते हैं, question number seven. Question number seven ये बोर्ड पे लिखा है, बड़ा अच्छा सवाल है ये, पेपर में कई बार पूछा भी जा चुका है। ए किसी कार्य को बारह दिनों में और बी उसी कार्य को बीस दिनों में कर सकता है। यदि दोनों मिलकर पाँच दिन तक कार्य करें, शेष कार्य सी द्वारा ते तीन दिनों में पूरा करें। सी भी आ गया, अच्छा चलो कोई बात नहीं, पहले ए और बी का देख लेते हैं। ये ए है, ये बी है, ये बारह दिन में, ये बीस दिन में, दोनों का एलसीएम आ गया साठ, बारह पंजे साठ, बीस तिया साठ। अब जो ए और बी थे उन दोनों ने मिलकर काम किया मेरे भाई पाँच दिन तक, तो आठ के हिसाब से पाँच दिन में इन्होंने काम निपटा दिया चालीस। अब काम रिमेनिंग कितना है, रिमेनिंग है भाई साहब बीस काम। अब इस बीस काम को जो सी है वो कितने दिन में कर देता है, तीन दिन में कर देता है। तो पूरा काम पूछा है, पूरा काम है भाई साहब साठ, नहीं तीन बटे बीस गुणा साठ आएगा ना, तीन बटे बीस गुणा साठ आएगा, बीस या साठ और तीन तिया आ जाएगा आपका कितना, nine days, option number C. बताइए मुझे, आपको अगर कहीं भी कोई भी दिक्कत या कुछ भी परेशानी होती है क्वेश्चन को समझने में तो आप बेझिझक मुझसे पूछ सकते हैं किसी भी सवाल के विषय में, है ना। एक क्वेश्चन देखिए आप एक बार, इसको समझने का प्रयास कीजिए कि आपकी समझ में ये क्वेश्चन कितना आ रहा है, कैसे कैसे आ रहा है, ताकि आप इसका, इस सवाल का जवाब बिल्कुल सही तरीके से दे पाएँ। ठीक है बेटा, चलिए। बड़ा आसान सवाल था, बड़ा अच्छा सवाल था, बड़ी मुझे उम्मीद थी इस सवाल से कि आप इसका आंसर बताएंगे, लेकिन आप लोग क्या कर रहे हैं, आप लोग आंसर बताने की कोशिश ही नहीं कर रहे हैं। अगर आप कोशिश करेंगे तो आप आंसर बेटा इसका बड़ी जल्दी बता देंगे। ठीक है, अब देखो अगले सवाल पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ लिखा हुआ है, ए किसी कार्य को दस दिन में कर सकता है, बिल्कुल कर सकता है। ए की जो क्षमता है वो बीस से बीस परसेंट कम है, तो बीस परसेंट की जो वैल्यू है मेरे भाई वो होती है एक बटे पाँच। यहाँ दो लोग थे, ए और कौन कौन, बी। बी को थोड़ा दूर लिख लीजिए ताकि आपकी समझ में अच्छे से आ सके। क्वेश्चन ने कहा बी कम है ए ज़्यादा है, तो बी पाँच होगा, बीस में एक घटा दो तो ए कितना होगा, चार होगा। अब दोनों सवाल ने कहा ए जो है वो चार दिन में कर सकता है, तो बी उसी काम को, तो भाई मेरे दस दिन तक काम किया होगा ए ने और वो चार काम करता है, तो उसने कितना काम किया, चालीस। अब इसको किसको करना है, बी को करना है ये काम, तो पाँच दूनी दस बी का बताना है कितने दिन में कर देगा, और दो चार दूनी आठ दिन लगेंगे। ऑप्शन नंबर बी, कितने दिन लगेंगे उसको? आठ दिन लगेंगे उस काम को ख़त्म करने में। यानी कि आप इन सवालों को जो हम कर रहे हैं तो आप ये बात बिल्कुल अच्छे से देख पा रहे होंगे कि ये जितने भी सवाल हमने किए इनमें कोई ऐसी कठिन समस्या या कठिन बात नहीं थी जो आपकी समझ से बाहर हो, है ना। केवल आपको ये बात समझनी है कि हमें क्वेश्चन में कौन सी बात पूछी है, कौन सी नहीं पूछी है। हम कई बार क्या करते हैं कि जो हमसे नहीं पूछा जाता हम उस पर भी लगे रहते हैं कि हमें जब पता है कि हमें शाम को खाना खाना है तो हम खाना खाएंगे ना, हम फालतू की बातों पे ध्यान क्यों देंगे। फालतू की बातों पे ध्यान दोगे तो समय ज़्यादा लगेगा, और केवल खाना खाने पर कंसंट्रेट करोगे तो खाना जल्दी खा लोगे। ऐसे ही हम क्या करते हैं, हम कहीं जा रहे हैं, अगर अपनी मर्जी टारगेट होगी, रास्ते में कहीं रुकेंगे जल्दी पहुंचेंगे, आप रुक रुक के जाओगे देर में पहुंचोगे। तो कहने का मतलब ये है कि आपको केवल ये देखना है कि हमें कौन सी चीज़ जल्दी करनी है, किस चीज़ को छोड़ना है, किस पर काम करना है। अगर ये सारी बातें हमें पता है तो हम किसी भी चीज़ में बिल्कुल भी नहीं फंसेंगे। हम एक साथ सारी बातों को क्या कर लेंगे, ख़त्म कर देंगे, हमें बिल्कुल भी फंसने की नीड नहीं है। तो आप ये बात बिल्कुल अच्छे से अपने ध्यान और दिमाग में बैठा लीजिए कि आपको ये ध्यान रखना है कि हमें पढ़ना क्या था, हमें छोड़ना क्या था, हमें किसकी सवाल में ज़रूरत थी, किसकी नहीं थी। अगर ये सारी बात आपके दिमाग में बड़ी अच्छे से है तो गारंटीड आप एग्जाम को बड़ी आसानी से सॉल्व कर देंगे, यानी कि सिलेक्शन पक्का है ना। चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन। बड़ा आसान सवाल है, इस तरीके का सवाल शायद मैं दूसरी या पहली क्लास में भी करवा चुका हूँ आपको। तो मुझे इस सवाल का उत्तर बताइए कमेंट करके, फटाफट कमेंट करके आप इस सवाल का मुझे उत्तर बताइए कितना आएगा, जल्दी से जल्दी, कितनी जल्दी आप बता सकते हैं, मुझे केवल इसी बात पर ध्यान देना है, है ना। कितनी जल्दी आप इस सवाल का उत्तर बता सकते हैं, जल्दी बताइए, जल्दी बताइए आप लोग इस सवाल का उत्तर। इस सवाल का उत्तर क्या आएगा? देखो क्वेश्चन कह रहा है कि ए 25 घंटे में 75 प्रश्न लिख सकता है, ए और बी मिलकर 27 घंटे में 135 प्रश्न लिख सकते हैं। बी को 42 प्रश्न लिखने में कितना वक्त लगेगा, यानी हमें यहाँ बी की एफिशिएंसी चाहिए। तो हम क्या करेंगे, हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। हमें पता है कि जो ए है वो 25 घंटे में 75 प्रश्न लिखता है, तो वो एक घंटे में कितना लिखता होगा, तीन पेज पर घंटे। ऐसी अगर मैं ए प्लस बी की बात करूं, दोनों की, किस किस की बात करूं, ए प्लस बी की बात करूं, तो वो 135 पृष्ठ 27 घंटे में लिखते हैं। 27 पंजे 135 होते हैं, तो 5 पेज प्रति घंटा लिखता होगा। अब एक ही एफिशिएंसी अकेले की तीन है, तो बी की कितनी होनी चाहिए मेरे भाई, दो, क्योंकि तीन और दो ही मिलकर बनाते हैं कितना, पाँच। तो क्वेश्चन ने हमसे कहा कि आप अपने बी भाई को बुलाइए, उससे कहिए वो बयालीस प्रश्न लिखे, और एक घंटे में बी कितना लिखता है, दो प्रश्न लिखता है, तो कितने लगेंगे, इक्कीस।
घंटे पर पेज लिखेंगे उसको। 21 है ऑप्शन में? जी हाँ, ऑप्शन नंबर सी लिखा हुआ है और ये इस सवाल का बिल्कुल सही जवाब है, ऑप्शन नंबर सी। मुझे उम्मीद है आपकी समझ में जितनी बातें मैं बताने का प्रयास कर रहा हूँ ये सारी बातें एक एक करके आपके दिमाग में आ रही होंगी। इसी के साथ हम अगले सवाल की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 12 बोर्ड पे लिखा हुआ है। क्वेश्चन ये कह रहा है, जो क्वेश्चन नंबर 12 लिखा हुआ है वो ये कह रहा है ए की कार्य क्षमता बी से 3 गुनी है। ए की कार्य क्षमता जो है वो बी से कितनी है? 3 गुनी है। साथ मिलकर वे किसी कार्य को 15 दिन में पूरा कर सकते हैं। बी इस कार्य को कितने दिन में समाप्त कर लेगा, हमें वह बतानी है। चलिए, क्वेश्चन कह रहा है कि ए जो है वो बी से 3 गुना है। अगर ए बी एक रोटी खाता है तो ए जो है वो 3 रोटी खाता है, तो दोनों कितनी खाते होंगे? 4। सवाल कह रहा है दोनों मिलकर 15 दिन तक खाना खाते हैं तो कितनी रोटियां तोड़ देते होंगे भाई साहब? 60 रोटियां वो तोड़ देते होंगे, है ना, यानी कि निपटा दिया उन्होंने खाना। चलो फिर ये कह रहा है कि बी जो है वो अकेला 60 रोटियां हैं, बी अकेला कितनी खाता है? एक, तो एक एक करके उसको कितने दिन लगेंगे? उसको लगेंगे मेरे भाई कितने दिन? 60 दिन। उस बी को अकेले को 60 दिन लगेंगे। ऑप्शन नंबर सी इस सवाल का बिल्कुल सही और सटीक जवाब आपका होगा। चलिए अब हमें क्या देखना है, हमें ये देखना है कि जो हमारा चैनल है KD study by Ankit Raja, आप लोग इस चैनल से जुड़िए, आप इस चैनल से जुड़े रहिए। जो आपको अच्छी अच्छी बातें सिखाई जा रही हैं हमारे टीचरों के द्वारा वो सब आपको मिलती रहें। हमारे चैनल को अधिक से अधिक शेयर कीजिए, अधिक से अधिक लाइक कीजिए, अधिक से अधिक फॉलो कीजिए, ताकि ऐसे ही प्रयास और ऐसी ही क्लास हम आपको देते रहें। तब तक के लिए सभी को नमस्कार, सभी को बहुत सारा प्यार, और जिस तरीके से आप लोग हमें प्यार दे रहे हैं ऐसे ही बना के रखिए, ऐसे ही देते रहिए और हम आपको हमेशा बेहतर देने का प्रयास करते रहें। और आप देख भी रहे हैं कि हर चीज़ आपको बेहतर मिल रही है। अभी रिसेंटली जो SSC C, अ, M, अ, G D का जो एग्ज़ाम हुआ था उसमें हमारे टीचर्स द्वारा पढ़ाए हुए बहुत सारे क्वेश्चंस बहुत सारे सेटों में आए हैं। तो हमें प्रयास यही रहता है कि आपके आने वाले एग्ज़ाम भी हमारे द्वारा टारगेट किए जाएं, हम पढ़ाते रहें आपको ताकि अच्छे अच्छे क्वेश्चंस मिलते रहें। चलिए तब तक के लिए सभी को नमस्कार, मिलते हैं फिर कल 8 बजे। ओके, टाटा, बाय बाय।